जय गुरुदेव। और दोस्तों, मेरे चैनल Sidh Shabar Mantra में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। और देखिए, आज जो मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ, कई बार ऐसा होता है कि हमारा कोई शत्रु होता है और वो शत्रु ताकतवर है हमसे और काफ़ी ज़्यादा समझाने पर भी वो नहीं मानता है, और कई बार वो ऐसे चोट करने पे उतारू हो जाता है कि आपके साथ लड़ाई झगड़ा करना या फिर और दूसरी तरह की वारदात करने के लिए वो एक तरीके से तैयार ही रहता है कि भाई मुझे इसको तो पीटना है, मारना है। तो उस स्थिति में आपको मैं एक ऐसा प्रयोग बताने जा रहा हूं कि आप उस शत्रु से अपना बचाव कर सकते हैं। और देखिए, कई बार ऐसा होता है ना कि शत्रु ताकतवर होता है तो आप कुछ कर भी नहीं सकते वैसे उसका, ठीक है, लेकिन आप ये तरीका अपना करके उससे अपना बचाव आप ज़रूर कर सकते हैं। तो मुझे ना अभी किसी ने कॉल भी किया था, इसी तरह का उसके साथ में मैटर था, तो मैं बता रहा हूँ उनको। देखिए, एक यंत्र है जो आपको बनाना है, ठीक है। यंत्र मैं आपको वीडियो में दे दूंगा, वीडियो में उसका फोटो आपको दे दूंगा। आप उस फोटो, उस यंत्र को देख करके बिल्कुल ऐसा ही यंत्र आपको बनाना है। अब आपको करना क्या है, किसी भी दिन शनिवार के दिन रात्रि में उस यंत्र को बनाना है। और बनाना किस पे है, एक भोजपत्र ले लेंगे, ठीक है, एक चौकोर टुकड़ा ले, ले, ले लेंगे छोटा सा भोजपत्र का, और धतूरे का रस। आप देखोगे जंगल में धतूरा मिल जाता है, जो शंकर भगवान पे भी चढ़ता है वो धतूरा, तो उसके कुछ पत्ते ले लेंगे और उनमें से रस निकाल लेना, ठीक है। तो धतूरे के रस से और लोहे की कोई कील ले लेना, ठीक है, लोहे की कील, भोजपत्र के ऊपर धतूरे के रस से लोहे की कील के द्वारा, लोहे की कील से आपको लिखना है उसको, ठीक है। तो उस यंत्र को भोजपत्र पर आपको बनाना है। और जब वो यंत्र बन जाए उसके बाद आपको 1100 मंत्रों का जाप करना है, ठीक है। 1100 मंत्रों का आपको जाप करना है। अब मंत्र कौन सा होगा वो मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। उस यंत्र के नीचे हो सकता है कि मैं लिख भी दूंगा मंत्र को, वीडियो में मैं दे दूंगा, छोटा सा मंत्र है वैसे तो, ठीक है। मंत्र इस प्रकार से है, ओम नमो भगवते रुद्राय नमः, ठीक है। 1100 बार इस यंत्र को अपने सामने रख करके एक दीपक जलाएं शुद्ध घी का, धूप बत्ती अगरबत्ती लगाएं और 1100 बार रुद्राक्ष की माला से, रुद्राक्ष की माला से, जो कि माला प्राण प्रतिष्ठित और चैतन्य होनी चाहिए, ठीक है। अगर जिन भाइयों को प्राण प्रतिष्ठित और चैतन्य रुद्राक्ष की माला नहीं मिल पाती है तो वो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर मैंने अपना वीडियो में दिया हुआ है और वो माला आप प्राप्त कर लें, ठीक है, आप ऑर्डर करके ले सकते हैं। तो रुद्राक्ष की माला से आपको 1100 मंत्रों का आपको जाप करना है, यानी आपको 11 माला मंत्र का जाप करना है, 11 माला उसी रात्रि में, शनिवार की रात्रि में ही। अब रात्रि में आप 9 बजे 10 बजे किसी भी टाइम कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद ये मंत्र, ये जो यंत्र होगा भोजपत्र पर जो आपने बनाया है वो यंत्र सिद्ध हो जाएगा और उस यंत्र को आप हमेशा अपने पास रखें, अपने पास, या तो आप अपनी जेब में रख सकते हैं, नहीं तो ताबीज में भर के भी अपने बांध सकते हैं, ठीक है। तो जब तक ये तुम्हारे पास रहेगा, जब तक तुम्हें कोई भी शत्रु का कोई भय नहीं रहेगा और शत्रु जो होगा वो तुम्हारे सामने आने से कतराने लगेगा, मतलब कि तुम्हारे सामने नहीं आएगा वो, ठीक है ना। ये मैं आपको बता देता हूं। इस यंत्र को सिद्ध करने के बाद इसको अपने पास रखें तो कोई भी शत्रु तुम्हारे सामने नहीं आएगा। जो तुम्हारा शत्रु होगा, शत्रुता तुमसे रखता होगा, वो तुम्हारे पास आने से कतराएगा बस, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने शत्रु से बचाव कर सकते हो। तो ये मैंने शत्रु से बचाव के लिए एक उस तरह का यंत्र आपको दिया है, एक ऐसी क्रिया आपको दी है जो कि वास्तव में बेजोड़ क्रिया है, ठीक है। और जो भाइयों को ये वीडियो मेरी पसंद आई है और जिनको ये करना है तो वो कर सकते हैं, और जिनको वीडियो पसंद आई है वो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और मेरे साथ बोलिए वीर बजरंगबली हनुमान जी महाराज की जय, बोलिए मेरे परमहंस गुरुदेव की जय।